हेलो फ्रेंड्स आज के इस क्लास में आप सोईलों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं फ्रेंड्स आज का एक क्लास जो है आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है क्योंकि आज के इस class में मैं आप लोग को बताऊंगा कि carburetor क्या होता है और fuel injection system यह जो आज के bikes में और आज के बहुत सारे ऐसे फोर्बिलर्स में fuel injection systems का यूज किया जाने लगा है carburetor को replace करके तो यदि आप लोग mechanical engineering से diploma, btec या iti कर रहे हैं या यदि आप लोग mechanic के छेतर में knowledge रखना चाहते हैं तो आप लोगों के लिए यह video काफी ज़्यादा importance है, काफी ज़्यादा helpful है आप लोग carburetor के बारे में जानेंगे इस video में और fuel injection systems के बारे में जानेंगे मैं आप लोगों को बताऊँगा कि carburetor के कौन कौन से advantage point है, कौन कौन से disadvantage point है उसी तरह से fuel injection systems को भी बताएंगे कि advantage और disadvantage क्या है इसके हमारे जो भी vehicles आ रहे हैं उसमें तो सबसे पहले मैं आप लोगों को carburetor के बारे में बताना चाहता हूँ देखिए friends, कोई भी जो internal combustion engine होता है, generally जिसमें spark ignition कारे करता है, यानि जिसमें spark plug का यूज किया आता है उसमें carburetor का यूज किया जाता है, बट आज के समय में इस carburetor को replace करके fuel injection system का यूज किया जाने लगा है तो carburetor को आप लोगों को बताएंगे सबसे पहले, देखिए carburetor क्या होता है friends, carburetor जो है एक ऐसा mechanical device है, जो air and fuel के mixture को तयार करके engine cylinder के अंदर भेज़ता है और fuel injection systems का भी कार यही होता है, लेकिन दोनों का अलग अलग तरीका है लेकिन लच्छ दोनों का, बोले तो aim दोनों का, या car करने का दोनों का बोले तो दोनो air and fuel के mixture को ही तयार करते हैं, बट तरीका दोनों का अलग अलग है किसी को यूज करने से बाइक की माईलेज या फुर्विलर की माईलेज बढ़ जाती है किसी को यूज करने से थोड़ा सा कम हो जाती है माईलेज इसलिए कार्बूरेटर को रिप्लेस करके फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम को लाया गया है पहले carburetor को पढ़ेंगे उसके बाद से fuel injection system को ही आप लोगों को बताएंगे क्योंकि आज का है हमारा देखिए वीडियो काफी जादा लंबा होने वाला है आप लोगों को बहुत सारे knowledge आज के इस वीडियो में मिलने वाला है तो चलिए सबसे पहले carburetor को पढ़ते हैं हम लोग एक ऐसा mechanical device है जो air and fuel के mixture को तयार करके engine cylinder के अंदर भेजता है पहला point होगा next point क्या हुआ carburetor का तो carburetor बर्नौली स्थेरिक के उपर कारे करता है अब बर्नौली स्थेरिम क्या होता है यदि आप लोग इसे नहीं जानते हैं तो मैं इस वीडियो के description में बर्नौली स्थेरिम का link दे दूँगा आप उस link से जा करके उस वीडियो को देखका बर्नौली स्थेरिम को समद सकते हैं लेकिन मैं हलका सा जरूर इसे बताऊंगा कि बर्नौली स्थेरिम क्या होता है देखिए फ्रेंट्स जो बर्नौली स्थेरिम होता है वह होता है कुछ इस टाइफ का कोई air हुआ या water हुआ यानि कोई भी floats ले लेते हैं उसे हम इस side से इंटर करेंगे तो इस points पर जो action होगा वह बर्नौली स्थेरिम के अनुसारी होगा और यह action कैसे होता है जैसे mileage यहां पर volume कम हो गया तो आप सभी लोग जानते हैं कि जब किसी भी चीज का कोई भी pipes हुग इसका बालो इसका area कम होता है उस point से जो ही floats गुजरेगा उसका क्या होगा pressure बिल्कुल अचानक से कम हो जाएगा क्या हो जाएगा कंफ्यूज नहीं होने का यह नहीं कि ज़्यादा हो जाएगा यहां पर उसका pressure कम हो जाएगा और वह तीजी से बिलाष्टी यहां पर लेकिन प्रेसर एकदम से ड्रॉप हो जाएगा इसके करण इस साइट से यदि आप कुछ भी इसमें प्रिवेश कराएंगे तो बहुत जल्दी से इसमें अंदर चलाएगा इस साइट से यही कारे करता है जो कार्बूरेटर होता है वहां बर्नुलिस ठीरम के सिदान पर कारे क असानी से फ्यूल इंजेक्ट हो जाता है और यहां पर फ्यूल और एयर का मिक्चर तयार कर लेता है तो कार्बूरेटर बर्नुलिस ठीरम के उपर कारे करता है सबसे पहले आप लोग बर्नुलिस ठीरम को जा करके इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिये हुए लिंक से है जाकर जरूर देखिएगा है उसके बाद नेक्स्ट माइंट को डिस्कस करेंगी कार्ब्रेटर में चोक के हिल्फ से यहानि जो चोक वाल्व होता है इसकी health से air की quantity को कम किया जा सकता है यानि carburetor में जो चोक वाल्व लगा होता है इसकी सहायता से air की quantity बोले तो air की मात्रा को कम किया जा सकता है आप लोग देखते हैं जब आप bikes थंड़क के समय में start करते हैं तो आपकी bikes start नहीं होती है तो आप लोग क्या बोलते हैं चोक ले लिजे यह चोक लेने का मतलब यह हुगा जो air cleaner के थुरू इस carburetor में air आ रहा था इससे एक valve के थुरू यहां पर एक valve लगा होता है इस valve के थुरू air को बंद कर दिया जाता है यहां पर fuel की मात्रा को बढ़ा दिया जाता है इस चोक लेने पर air की मात्रा कम हो जाती है fuel की मात्रा बढ़ जाती है कि नेक्सट मॉइंट होगा कार्भू एटर में थ्रोटल वाल्व की सहता से fuel की मात्रा को kontrl και आता है जो थ्रोटल वाल्व होता है यहां हमारा एक thoughtful chamber होता है उसमें यूज क्या गाता है, कार्भोईटर की, कार्भोईटर में थ्रॉटल वाल्व की साहता से Fuel की मात्रा को कंट्रूल किया था जो सुर जो प्रॉटल वाल्व होता है, यह एर और फ्यूल की जो Mixture तयार किया होता है, इस mixture को engine cylinder में भेजने से पाले throttle valve की साहता से control कियाता है नो कि जितना mixture तयार होगा उतना engine के अंदर भेजा जाएगा बलकि throttle valve की साहता से engine for load की अनुसार engine cylinder के अंदर भेजाता है यह सारा control जो होता है mechanical होता है mechanic के हाथ में होता है वहाँ control करता है लेकिन यह फाई सिस्टम में ही उल्टा हो जाता है आप लोग देखेंगे वहाँ पर आटोमेटिक कंट्रोल होगा वहाँ पर एक प्रोग्राम होगा उस प्रोग्रामिंग के थुरू यह एर और फ्यूल के मिक्स्चर को कंट्रोल करेगा एक कारबॠेटर एक किवाई्टर को को कोई भी धिक्कत होता है आप उसे जा करके एक मेकेनिक से दिखा करके चल्ञति करा लेते हैं लेकिन वही वह फाई सिस्टम का के उद्टिक्राम होता है उसकी स्किल मेकेनिक जरूरत पढ़ेगे उसे सही करने के लिए इसने हर एक चीज अप्रेशשन होगässन इसे enabling के थूडू कैंट्रोल किया करेंगे यनि मेकेंग कुछा करेंगे उसे सही करा सकते हैं लेकिन जो एफाइ सिस्टम होगा वह केम्पू आइज होगा उसם एक प्रोग्राम बनाओगा उस प्रोग्राम के थ्रूही वह सही हो पाएगा अब देखिए मैं कर्बूरेटर में किसी इलेक्ट्रानिक या कैम्पूर्टर टेक्निक का यूज नहीं किया याता है तो यह थे हमारे कर्बूरेटर के साथ पॉइंट आप लोग अपने नोट्बूक में इसे कैम्पूर्टराइस डिवाइस होता है जो एयर एंड फ्यूल के मिक्चर को एक सिस्टम के थ्रू तयार करके इंजन शिलेंडर के अंदर बेजता है यही कार्वेटर का भी कार्य था लेकिन वह इलेक्ट्रानिक और कैम्पूर्टराइस कर्णोर नहीं होता था वह मैकीन कर device था लेकिन यहाँ FI system electronic होता है और computer में एक program होता है उस program के थूँ ECU जो होता है ECU का नाम आप लोग सुने होंगे engine control unit इसे ही बोलते हैं कुछ लोग electronic control unit भी बोलते हैं ECU को इस ECU में programming होता है अलग-अलग vehicles के हिसाफ से है हर एक ECU का जो programming होगा वह अलग-अलग होगा बीना ECU के जो भी FI system पे चलने वाली गाड़ियां है वह चालू नहीं किया सकती है क्योंकि जब वहां पर air and fuel के mixture को control करने का कोई ऐसा device ही नहीं होगा तो कैसे air and fuel उस engines के अंदर जाएगा जब तक ECU नहीं लगेगा तब तक उस bikes को चालू नहीं किया जा सकता है देखिए fuel injection system ये लेक्ट्रानिक और computerized device होता है जो air and fuel के mixture को तयार करता है और यहां engine cylinder के अंदर भेजता है एक programming के थुरू यह programming ECU के अंदर होता है एक काफी काश्टली होता है आप लोग देखते होंगे पहले जो कार्बेट्रेक वारी बाइक्स आती है उससे पांद साथ हजार दस दस हजार तक की बाइक्स की रेट बढ़ गई है ECU के यूज होने से अब देखिए अगला point fuel injection system में यह काम electronic और method से होता है जो एक programming के थूर जनरेट किया था है नेक्स्ट point जो fi system होगा इसमें electronic sensor की help से मिलने वाली डेटा बता देती है engine को कव कितनी मात्रा में air and fuel चाहिए यह नहीं बोले तो हम बोल सकते हैं कि जो हमारी electronic sensor होती है यह sense करके किसके थूर issue के थूर सेंस करके fuel और air के मात्रा को combustion chamber के अंदर भेजने का कारे करता है next सबसे बड़ा benefit यहां देखने को मिलता है कि environment के temperature के अनुसार यानि वाता वरल में जो भी temperature हो गया 10 डिगरी 20 डिगरी या 50 डिगरी जो भी temperature होगा उसकी अनुसार air and fuel की बिल्कु सठी quantity भेजेगे यह थंड़क का मोसम होगा तो इस्टार्ट होने के time air को कम कर देगी और fuel की मात्रा को बढ़ा देगी और वही गर्मी का time होगा तो हाँ पर air and fuel की एक required मात्रा को engine cylinder के अंदर भेजने का कारे करता है जो हमारा five system होता है खिने लोड की अनुसार air and fuel की mixture को तयार करता है जो new five system होता है उस engine पर कितना लोड़ पड़ रा है उसके अनुसार engine cylinder के अंदर air and fuel की मिक्चर को तयार करके भेजता है तो आप लोग देखें यहां पर कार्बूलेटर और FI सिस्टम भो, आप लोगो क्या समझ में आया, हमारे अनुसार यहां पर यह समझ में आता है कि कार्बूलेटर जो होगा, वह इंजन की माइलेज की साथ छेल चाल कर सकता है, यह जो मैकेनिक उसे सेट करेगा, हो सकता है, कि वह ऐसा सेट करें कि engine की जो mileage है कुछ कम हो जाए या कुछ ज़्यादा हो जाए लेकिन FI system जिस bikes में हुआ रहेगा उसमें एक issue होगा issue में programming होगा उस programming के थ्रू ही उस engines को उतना ही air and fuel का mixture भेजा जाएगा जितना उसे require होगा load ज़्यादा होगा तो ज़्यादा fuel का exemption करेगा एधि कम होगा तो वहाँ पर कम fuel को use करेगा इस तरह से FI system वाले bikes जो होगी उसकी mileage थोड़ा ज़्यादा होती है compare तो carburetor यूज करने वाली bikes की एधि अच्छी तरह से setting नहीं होती है तो carburetor वाली bikes की mileage कम हो जाती है लेकिन FI system में नहीं होता है तो आप लोगों के वीडियो कैसा लगा आप इसे comment में जरू बता है नए topic पर कोई भी वीडियो चाहिए तो आप उसे comment box में comment करके वता सकते ह कि किस टापिक पर वीडियो आपको चाहिए आज के लिए इतना ही रहने देते हैं मिलते अगले वीडियो में नए topic के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत